आज आठ एप्रिल में पिछले 24 घंटों में करोना वाइरिस की जो सिचुएशन है उसे आपको आगा करना चाहता हूँ कल तक मैंने आपको बताया था कि 10,223 टेस्स हम कर चुके थे पिछले 24 घंटों में हमने 758 केस और किये हैं टेस्ट और इन 758 केस को मिला के टोटल जो हमने टेस्स किये हैं 10,981 हो गए इन 10,981 टेस्स में आज 50 और लोग इस वाइरिस में पॉजिटिव आए हैं कल तक ये नंबर 986 था आज सुबह तक 1036 लोग पॉजिटिव आ चुके हैं हमारे पास इन 1036 में से टोटल 280 लोग से हतियाब हो चुके हैं कल तक ये टादा 269 की थी 11 लोग और रिकावर कर चुके हैं इस तरीके से टोटल 280 लोग से हतियाब हो चुके हैं अनफॉचनेटली दो लोगों की और डेथ हुई है पिछले 24 घंटों में और अब जी लोग इस वबा से जिनकी हलाकत हुई उनकी तादाद 20 हो गई हैं इस वक्त बाकी जो हमारे पास पास एक्टीव पेशेंट से उनमें 382 तो में हैन है सतांवे पेशेंट जो गांवन ऊसouv एंटर सेंटर्जbringen उसमें हैं और 257 पेशेंट इस वक्त प्राइविट और जो पब्लिक हॉस्पिटल जो में मिलाके 257 पेशेंट है हमारी पूरी कोशिश है कि हम अपनी टेस्टिंग की तादात को बढ़ाएं ज्यादा से ज्यादा लोग आइडेंटिफाई करें ताकि उनको आइसोलेट किया जा सके लेकिन इस कोशिश में हमें आवाम की मदद की जरूरत है जो मैं कहता रहा हूँ कि घर पे रहें एक दूसरे से दूर रहें आई 14 शाबान शबिबरात की रात है शबिबरात मफपरत और रहमत की रात है शबिबरात पे हमें अल्ल face में गरगड़ा के दौा दौा मांगनी crappy में अपने घरों में बैटके दौा मांगनी चाहिए सबकरे कि आल्ला ताला हमें इस मर्ज से जलत नजाद दिलाएं एक के साथ साथ अपने बिजर्गों के लिए आल्ला ताला से दौा मांगे मैं अलुमाई दीन से भी कहुँगा कि वो टेलिविजन पे लोगों को ताकीद करें कि वो घरों पे दौा मांगें और सब अलुमा एक्राम भी अगर टेलिविजन पर ये सब इस्थमाई दूा कराएं सबसे ताकि अल्ला ताकि अल्ला इस मोजी मर्ज से हमें जल निजात दिलाएं इस दूा मगफरत की रात में अल्ला आपकी अबादत आपकी दूाएं करबूर करता है में सब मुसल्मानों सुझी दर्खास करूबा कि आज रात ये शब वरात की रात करोना की वबा की निजात के लिए इस्थमाई दूाएं घर पे बैठके मागें आपका शुक्रिया पाकिस्तान जिन्नाबाद